Learner Bee Extra I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class th maths की बुक का चैप्टर सेवन एक्सरसाइज 7.2 का question number three. Question number one और टू इससे पहले के वीडियो में देख चुके हैं। एक्सरसाइज 7.1 मतलब इंट्रोडक्शन वगैरह सब कुछ हो चुका है और इस एक्सरसाइज में है टेन क्वेश्चंस। तो हम कोशिश करेंगे कि इसी वीडियो में कंप्लीट हो जाए, देखते हैं कितना बड़ा बनता है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री जो है इसमें हमें कहा गया है you have to show that triangle A M P, A M P, ये वाला जो ट्रायंगल है triangle A M P is congruent, ये जो इक्वल ऐसे करके और फिर ऐसे चिड़िया उड़ा देते हैं तो इसको हम कहते हैं कॉन्ग्रुएंट। हमें बोला गया है कि हमें बताना है कि यहाँ पर ये वाला जो ट्रायंगल है इसमें triangle A M P is congruent to triangle A M Q. ये दोनों ट्रायंगल जो हैं, मतलब एक बड़ा ट्रायंगल है, है ना, एक ये ऐसे करके बड़ा सा ट्रायंगल बना हुआ है और इसमें ये दो इस तरीके से ट्रायंगल्स बन रहे हैं, राइट। हम्म, यहाँ पर इस तरीके से ये दो ट्रायंगल्स बने हुए हैं। तो हमें ये बताना है कि इस ट्रायंगल में ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल, ये और ये क्या है आपस में कॉन्ग्रुएंट है। तो in the following proof supply the missing reason. तो हमें रीजंस uh, बताने हैं, हमें बता रखा है कि भाई ये इसके इक्वल है, बट हमें सिर्फ और सिर्फ बताना है कि भाई क्यों है, इसका रीज़न क्या है। तो सिंपल सा सबका रीज़न क्या है, हम लोगों को बता रखा है कि P M is equals to Q M, हमें स्टेप है। अब इसका रीज़न क्या है, देखिए ना यहाँ पे है P M is equals to Q M given है। क्या होता है ना बच्चों, देखो ऐसे इस तरीके से एक ये वाला ट्रायंगल है और एक ये वाला ट्रायंगल है। जब ऐसे करके साइन होता है ना, इसका मतलब है कि ये वाली साइड जो है वो इस वाली साइड के क्या है, इक्वल है, मतलब ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल होती है। तो इसमें क्या है कि P M is equals to M Q, क्या ये है पी एम, पी एम हो एम क्यू या फिर क्यू एम, एक ही बात होती है। तो P M is equals to M Q, तो रीज़न आ जाएगा कि भाई गिवन है, हम लोगों को फिगर में दिखा रखा है कि ये ऐसे ऐसे करके साइन बना के ये इक्वल है। अब एंगल पी एम ए, तो एंगल पी एम ए कौन सा है, पी एम ए ये वाला एंगल है, और angle Q M A, Q M A ये वाला एंगल है, यानी कि ये वाला और ये वाला। तो कौन कौन से एंगल बन रहे हैं, एक ये वाला एंगल बन रहा है और एक ये वाला एंगल बन रहा है। तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल है, ऐसा हम लोगों को बता रखा है कि ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल है। तो देखिए जब इस तरीके से ऐसे करके भी बनाया हुआ होता है ना, तो इसका मतलब होता है कि ये इक्वल है। और सबसे बड़ी बात, you have to show that this, ये शो करना है ना, तो ये वाले एंगल इक्वल होंगे अगर ये साइड्स इक्वल है तो sides opposite to equal angle की प्रॉपर्टी होती है, जिससे पहले वाले चैप्टर में भी थी ना। तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल है, तो ये वाला भी हमारा गिवन था साइड्स का भी, और ये वाला भी हम लोगों का गिवन है। अब A M is equals to A M, देखिए ए एम तो ए एम के इक्वल ही होगा ना, क्यों? क्योंकि ये एक ही साइड है, यानी कि ये साइड क्या है, ये तो कॉमन है। अब जो चीज़ कॉमन है वो तो इक्वल होगी ही, कि A M is equals to A M, obviously ये होगा क्योंकि ये तो एक ही साइड है, ये तो बिल्कुल कॉमन सी बात है कि A M is equals to A M तो होना ही है, राइट। अब हमें बोल रखा है कि Triangle A M P, A A M P is congruent to triangle A M Q. तो A M P is congruent to triangle A M Q कैसे है? सिंपल सा देखिए, ये वाली, ये वाली साइड है, ये वाली साइड है और एक एंगल है। तो साइड एंगल साइड रूल, तो साइड एंगल साइड रूल से ये दोनों साइड्स क्या हो जाएंगी, सॉरी ये दोनों ट्रायंगल्स क्या हो जाएंगे, कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। कैसे हो जाएंगे? साइड एंगल साइड से। तो इससे पहले हम लोग ऑलरेडी प्रूफ कर चुके हैं। कैसे? एक साइड ये है, एक साइड ये है और एक एंगल ये है। तो साइड एंगल साइड रूल से ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। ये वाला गिवन है, ये वाला गिवन है और ये वाला जो है, ये वाला हम लोगों का, सॉरी ऊपर वाला ये वाला गिवन था, हम लोगों को ऐसे करके बता रखा था, एंगल्स भी हम लोग को बता रखे थे और ये तो कॉमन ही है। तो साइड एंगल साइड रूल से ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। अब क्वेश्चन नंबर फोर है, देखिए बहुत सिंपल है ये वाला चैप्टर, इसी तरीके से प्रूफ हो रहा है। हम लोगों को नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है कि ट्रायंगल ए बी सी, तो कोई सा भी ट्रायंगल है ए बी सी आप लोगों ने बना लेना है, राइट। इस तरीके से मैं आपको बना के दिखा देती हूँ। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में हम लोगों को बोला गया है कि ट्रायंगल है ए बी सी की, एक ट्रायंगल है ऐसे करके ए बी सी, ये ट्रायंगल है ए बी सी, हम्म, और एक ट्रायंगल है P Q R, triangle P Q R, A B C triangle है और पी क्यू आर है। तो एंगल ए, ये वाला एंगल जो है ये थर्टी डिग्री है, एंगल पी क्या है थर्टी डिग्री, एंगल क्यू ये वाला एंगल फोर्टी डिग्री, ये वाला angle B forty degree, C ten, one hundred ten और आर वन हंड्रेड टेन। अब हम लोगों को बोला गया है student says that A B C is congruent to P Q R. एक स्टूडेंट जो है वो ये कहता है कि ए बी सी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है। कैसे कॉन्ग्रुएंट है? ए ए ए। अब अगर आप लोगों को याद है जो हमने सबसे पहले इसका Learner Bee हमारा जो चैनल है उस पर हम लोगों ने इंट्रोडक्शन वीडियो बनाया था, राइट। इंट्रोडक्शन वीडियो में हम लोगों ने कहा था कि ए ए ए ऐसा कुछ भी होता ही नहीं है, ट्रिपल ए जैसी कोई भी कॉन्ग्रुएंसी का रूल होता ही नहीं है। तो ये जो स्टूडेंट कह रहा है कि इस तरीके का ये ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल पी क्यू आर आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, तो भाई नहीं होगा। ए ए ए जैसी कोई भी प्रॉपर्टी नहीं होती। तो इसका आंसर होगा student not justified, student is not justified because there is no criteria for triple A congruence rule. Triple A congruence rule होता ही नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो आप लोग आंसर लिखेंगे वो ऐसे करके लिखेंगे, मैं आपको यहाँ पे लिख के बता देती हूँ। क्वेश्चन फोर का जो आंसर है ना, तो इसमें लिखेंगे आप स्टूडेंट जो है, स्टूडेंट इज नॉट जस्टिफाइड, मतलब स्टूडेंट ने जो चीज़ है ना वो जस्टिफाइड नहीं की है। Student is not justified because there is no criteria, there is no criteria, criteria For triple A, for triple A congruence, triple A congruence का कोई भी क्राइटेरिया होता ही नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर फोर हमारा हो गया कि ट्रिपल ए तो भाई होता ही नहीं है। तो और क्वेश्चन नंबर फाइव अब हम लोग देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में हम लोगों को बोला गया है in the figure the two triangles are congruent. हम लोगों को बताया गया है कि ये वाली और ये वाली जो फिगर है इसमें दो ट्राइंगल्स क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। हमें बता रखा है कि भाई कॉन्ग्रुएंट हैं। The corresponding are marked, we can write R A T. तो देखिए मैंने आपको इससे पहले के जो वीडियोस थे ना उसमें भी बताया था कि जो बिल्कुल सेम सेम जगह पर होते हैं ना वही हम लोग एक साथ लिखते हैं। जैसे कि आर ए टी यानी कि जो रैट बन रहा है, है ना। अब रैट के साथ साथ आप लोग किसको लिख सकते हैं, ऐसे करके लिख सकते हैं। देखिए ज़रा थोड़ा सा ध्यान से, ये आर है और आर पे इस तरीके का सिंगल एक है ना मार्क लगा हुआ है। तो एक मार्क किस पे लगा हुआ है यहाँ पर, डब्लू पे। तो आर के सामने आप लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे पहले तो ट्राइंगल का साइन लगा देंगे, है ना। आर के सामने आप लोग लिखेंगे डब्लू, फिर उसके बाद देखेंगे दो मार्क किस पे लगे हुए हैं, दो मार्क ए पे लगे हुए हैं और दो मार्क किस पे लगे हैं, ओ पे। तो ए के साथ क्या आएगा, ओ, और तीन मार्क किस पे लगे हुए हैं, टी पे, और इस पे तीन मार्क किस पे लगे हुए हैं, एन पे। तो R A T is congruent to W O N. और कौन सा कॉन्ग्रुएंस रूल लग रहा है, S A S, S A S का कॉन्ग्रुएंस रूल लग रहा है। कैसे, मैं आपको समझाती हूँ, अब जरा देखिए। ये वाली जो साइड है, ये वाली साइड हम लोगों को बता रखी है, साइड ए आर, ये वाली साइड किसके इक्वल है, देखिए दो डंडे किस पे हैं, इस पे हैं, और दो डंडे इस पे हैं। तो साइड ए आर ऐसे करके आप लोग जरा इस वाले क्वेश्चन को देखिए यहाँ पर। तो ए आर जो है, ए आर वाली साइड है ये वाली, हम्म, यहाँ पे देख लीजिए थोड़ा सा, इसको छोटा ही कर लीजिए, है ना, क्योंकि फिर समझ नहीं आएगा। ए आर ये वाली जो साइड है वो किसके इक्वल है, ए आर किसके इक्वल है, ओ डब्ल्यू के। ओ डब्ल्यू के का मैंने डब्ल्यू ओ क्यों नहीं कहा, देखिए ना आप ज़रा ध्यान से देखिए। ए आर है ना, ए क्या है ये डबल वाला है ना, तो ए आर को अगर आप ऐसे लिखेंगे किसके इक्वल आएगी, डबल वाले से, ओ डब्ल्यू के इक्वल आएगी, ओ डब्ल्यू के। और हम लोगों को कौन सी साइड दे रखी है, ए टी, और यहाँ पे सिंगल डंडा किस पे, एन ओ पे। तो ए टी है ना और ओ एन, ये दोनों साइड आपस में इक्वल हैं। और एंगल ए और एंगल ओ ये क्या है, given. Angle A is equals to angle O, ये सारे के सारे हम लोगों को एक्चुअली गिवन है, ये तीनों के तीनों हमें गिवन है। तो कौन सी कॉन्ग्रुएंसी लग गई, एस ए एस, राइट, क्योंकि देखिए ये, ये वाली साइड है, ये वाली साइड है और ये वाला क्या है, एंगल है। तो यहाँ पर हमें एस ए एस कॉन्ग्रुएंसी लग गई है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव जो है इसमें R A T, R A T क्या होगा, आर ए टी इसमें कॉन्ग्रुएंट किसके होगा, डब्ल्यू ओ एन के, वो मैंने आपको बता दिया। इसमें देखिए A R is equals to क्या होगा, ए आर इक्वल होगा ओ डब्ल्यू के। तो यहाँ पर देखिए ऐसे करके लिखेंगे ये लिखते हैं in triangle R A T and W O N. तो इसमें ये सिक्स फाइव वाला कर रही हूँ मैं, हाँ। तो A T is equal to O N given है ये भी, और A R is equals to O W ये भी गिवन है, और angle A is equals to angle O ये भी गिवन है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, angle R A triangle R A T is equals to triangle W O N, तो R A T W O N के इक्वल हमारे आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हम लोगों को बोला गया है कंप्लीट द कॉन्ग्रुएंस स्टेटमेंट. हम लोग को कॉन्ग्रुएंस स्टेटमेंट को कंप्लीट करना है, बहुत ही ईजी है, अभी तक जो करते हुए आ रहे थे ना सिर्फ और सिर्फ वही करना है। तो यहाँ पर देखिए ज़रा, इसमें हमें कॉन्ग्रुएंस स्टेटमेंट को ना कंप्लीट करना है। तो बी सी ए यहाँ पे हमें बोला गया है, क्या बोला गया है, बी सी ए, राइट है ना, बी सी ए बोला गया है। तो बी सी ए ये वाला ट्रायंगल है। अब ज़रा आप देखिए कि कौन सा किसके इक्वल है। बी सी वाली जो साइड है ये वाली, ये किसके इक्वल आ रही है, बी टी के इक्वल आ रही है। तो आप लोग लिखेंगे in triangle, in triangle B C A and triangle B T A. Hmm, C और टी ये दोनों, ये वाले दोनों देखिए ऐसे करके हमें इक्वल गिवन है। Angle C is equals to angle T क्या है, गिवन है, क्योंकि हमें दिख रहा है, मार्क्स से बना हुआ है। बी सी ये वाली साइड देखिए डबल है, डबल है, तो बी सी जो है इज इक्वल्स टू क्या है, बी टी है, ये भी गिवन है। और B A is equals to B A है ना, B A is equals to angle B A, B A क्योंकि क्या है, sorry B A equals to angle, angle ये साइड है ये वाली, B A is equals to क्या हो जाएगा, B A, B A is equals to B A side. तो ये क्या हो जाएगी, S A S S A S से हमारी क्या हो जाएगी, ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगी। तो क्या होगा यहाँ पर, ऐसे ऐसे कॉन्ग्रुएंट हो गई। अब B C A, B C A किसके कॉन्ग्रुएंट होगी, टी बी ए की, बिल्कुल सिमिलर वाली साइड देखिए, बी सी ए आ रही है ना, तो यहाँ पर यहाँ क्या आएगा, बी के साथ बिल्कुल एक जैसा क्या आ रहा है अपना, B C A is triangle, is congruent to triangle B T A. देखिए बी के साथ हम लोग का अगर इस वाले ट्रायंगल से देखें यहाँ से तो ये टी हो रहा है, है ना, और सी के साथ में अगर इस वाले से इस वाले कंपैरिजन में देखें तो सी हो रहा है, इसलिए B C A is congruent to triangle B T A हो जाएगा। अब Q R S, Q R S ऐसे करके Q R S, right, Q R S, और हम लोगों को कौन सा ट्रायंगल लेना है, ये वाला टी पी क्यू तो Q R S is congruent to हो जाएगा टी पी क्यू अभी हम करके दिखाते हैं, यहाँ पे आएगा Q R S Q R S is congruent to triangle हो जाएगा टी पी क्यू के। तो बहुत ही सिंपल सा है, इसमें तो S S S triple S की आप लोग प्रॉपर्टी लगा सकते हैं। कैसे लगा सकते हैं? क्योंकि देखिए ये वाली साइड जो है इस वाली साइड के इक्वल है, Q R is equals to P T और ये वाली side T Q is equals to Q S और P Q is equals to R S. तो ट्रिपल एस, यहाँ पे ट्रिपल एस से आप लोगों का हो जाएगा ट्राइंगल टी पी क्यू। तो Q R S is equals to हो जाएगा angle triangle T P Q. तो यहाँ पे आ जाएगा triangle T P Q, Q R S is congruent to triangle T P Q S S S से। अब क्वेश्चन नंबर सेवन, एट, नाइन और टेन ये जो है ना अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे, है ना, क्योंकि इसमें आप लोगों को एक शीट वगैरह में करके दिखाना है, वो अब आगे का हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Thank you.